नमस्ते किसान भाइयों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग जानेंगे केला यानी बनाना में आने वाला sigatoka, जिसको ब्लैक करपा भी कहते हैं। तो क्या होता है कि जब बारिश रुक जाती है और ठंडी का मौसम चालू हो जाता है। अभी ये मैं वीडियो समझो कि नवंबर महीने में बना रहा हूँ, तो क्या हुआ है कि बारिश रुक कर अभी ठंडी का मौसम चालू हुआ है। तो क्या रहता है कि जो अपना वातावरण रहता है इसमें बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी रहती है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि ये जो sigatoka है इसके लिए मोस्ट फेवरेबल कंडीशन रहती है और ये एक फंगस डिसीज़ है। तो ये देखिए, ये एक तो छोटा छोटा प्लांट है, देखिए कैसे इसके डॉट्स पड़ते हैं। देखिए पत्ते पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ये ऐसे जो स्पॉट पड़ते हैं तो इसको बोलते हैं sigatoka. अभी ये क्या करता है, सबसे पहले नीचे के पत्ते पे आता है। अभी ये पत्ता आप देख सकते हैं, देखिए पहले जो बहुत डैमेज हुआ है ये इसी प्रकार ऐसे सूख के मर जाता है। क्या होता है कि जो नीचे के पत्ते रहते हैं उस पर सनलाइट नहीं गिरता, और सनलाइट नहीं गिरता इसलिए कोई भी प्रोसेस इसमें फोटोसिंथेसिस हो या कोई भी चीज़ नहीं होती है। ऊपर के पत्ते पे क्या रहता है कि सबसे पहले सन सनलाइट पड़ता है तो उसका जो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस है वो फोटो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस अच्छे से होता है, तो वो सब खाद वगैरह जो कुछ उसको बनाना है वो अच्छे से वो बना लेता है। आप देखो कभी भी sigatoka ये आपको नीचे के पत्ते से ही ऊपर ऊपर बढ़ता हुआ जाएगा और ये बहुत ज़्यादा फैलता है। अभी कोई कोई किसान भाई क्या करते हैं कि ऐसे जो पत्ते रहते हैं, ये ऐसे पत्ते, या ऐसे पत्ते, ये sigatoka के जो पत्ते हैं, ये sigatoka के पत्ते काट देते हैं और यहाँ पे बीच में डाल देते हैं। अभी क्या होता है भाइयों कि यहाँ पे आप डालते हो, कोई स्प्रे नहीं करते हो तो ये स्प्रेड होता है। ये जो स्पोर्स है अभी ये तो बढ़ते ही जाएंगे ऊपर, लेकिन ये क्या है आप नीचे से भी नीचे भी डालोगे ना तो ये खेत में स्प्रेड होके जाते हैं। तो इसके लिए केमिकल कंट्रोल है, आप प्रिवेंटिवली भी इसको कर सकते हैं। इसके लिए Propiconazole आता है जो सिंजेंटा का टिल्ट के नाम से आता है, बाद में Folicure आता है, Tebuconazole आता है उसमें टेक्निकल। और बहुत ज़्यादा बड़ा होगा sigatoka, बहुत फैला होगा। अब ये देखिए ऊपर के पत्ते तक गया है, अब ये धीरे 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 ऊपर के पत्ते कवर कर लेगा। तो इसके लिए ज़्यादा अगर मात्रा में बड़ा हो तो आप ड्रिप से भी Validamycin प्लस Tebuconazole दे सकते हो। और अगर अगर आपको स्प्रे करना है तो बायर कंपनी का अच्छे से अच्छा टेक्निकल है Nativo, आप Nativo का भी स्प्रे कर सकते हो। उसके बाद अदामा का Custodia, इसका भी अच्छा इसमें नियंत्रण है। तो पहले अगर स्टेज में रहता है, जब छोटा छोटा ऐसा आपको डॉट्स दिखता है, तो पहले ही अगर आप Propiconazole का स्प्रे करेंगे या Tebuconazole का स्प्रे करेंगे तो इसका आपको बहुत बेटर रिजल्ट मिलेगा। और ये ठंडी में अक्सर आता ही है क्योंकि मोस्ट फेवरेबल कंडीशन रहती है। तो थोड़ा ठंडी के पहले ही बारिश ख़त्म हो गई, नमी रहती है वातावरण में, तो उसके पहले आप Propiconazole का स्प्रे करेंगे तो इतना आगे बढ़ेगा नहीं। और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका आपको सब कुछ कंट्रोल दिखा देता हूँ कि इसमें क्या-क्या केमिकल कंट्रोल है, वो मैं आपको सब बता देता हूँ। धन्यवाद।